Hello everyone, welcome again. जैसा कि लास्ट वीडियो में बच्चों मैंने आपसे बोला था कि NMTC PYQs junior level पर सेकंड वीडियो में फिलअप्स वाले क्वेश्चंस के लिए लेके आऊँगा number theory के अंदर, ठीक है। तो इसके 15 क्वेश्चन जो सेक्शन बी में आते हैं वो फिलअप्स वाले आते हैं, जिसके अंदर हमें ऑप्शंस देखने को नहीं मिलते हैं, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चंस करने के लिए जनरली हमें एक राइट अप्रोच पता होनी चाहिए कि क्वेश्चन का पैटर्न क्या है, उस पैटर्न को आइडेंटिफाई करने के बाद उसमें राइट क्या फॉर्मूला लगेगा और फॉर्मूला अप्लाई करने के बाद जो लास्ट पार्ट बचता है वो कैलकुलेशन का बचता है, ठीक है। क्योंकि जनरली ऐसा होता है कि ऑप्शंस वाले जो क्वेश्चंस आते हैं हम उसको ऑप्शन से भी कर सकते हैं, लेकिन पार्ट बी में जो क्वेश्चंस होते हैं उनमें ऑप्शन देखने को हमें नहीं मिलते हैं। तो इस तरह के क्वेश्चंस को करने के लिए क्या अप्रोच हम अप्लाई करेंगे वो हम यहाँ पर इस वीडियो में देखते हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। यार क्वेश्चन नंबर वन आप लोगों को स्क्रीन पे दिख रहा होगा कि एक इक्वेशन हमें गिवन है एक्सपोनेंट फॉर्म में, इसके जो नंबर ऑफ सॉल्यूशंस है उसका सम हमें फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो बोथ साइड पे आप लोग देख रहे होंगे कि थ्री की पावर और राइट साइड पर भी थ्री की पावर बन रही है यहाँ पे, ठीक है। इसके अंदर गिवन है कि थ्री टू दी पावर जो एक्स प्लस टू है, थ्री टू की पावर जो एक्स प्लस टू है divided by three x minus four, three की power x plus two upon three x minus four minus seven is equal to right side पर टू टाइम इक्वल टू थ्री की power five x minus ten, three x minus four given, ठीक है। अब अगर ध्यान से आप लोग इस इक्वेशन को देख रहे हो तो डिनोमिनेटर वाला पार्ट अगर मैं देखूं थ्री एक्स माइनस फोर, यहां भी थ्री एक्स माइनस फोर है। दैट मीन्स न्यूमिनेटर को हमें इस तरह से अरेंज करना होगा कि वो एल एच एस में जो एक्स प्लस टू आपको बन रहा है वही सेम वहां पर बन जाए। एल एच एस में जो एक्स प्लस टू न्यूमिनेटर पे पावर बन रही है same value as it is यहां पर बन जाए। इस तरह से हमें इसके अंदर एक अरेंजमेंट करना होगा। तो थ्री की पावर इस फाइव एक्स को अगर मुझे एक्स प्लस टू चाहिए, ठीक है, एक्स प्लस टू अगर चाहिए तो मैं इसको ऐसा लिख सकता हूं six x minus x, five x को हम रिप्लेस कर सकते हैं सिक्स एक्स माइनस एक्स है। ऐसे ही टेन को मैं माइनस एट माइनस टू अगर लिख दूं तो ये एक्सप्रेशन और ये एक्सप्रेशन एग्जैक्ट ही होगा, इसमें कोई डिफरेंस नहीं होगा। अब इसके बाद चेंजेस क्या आएंगे देखो, ये हो जाएगा थ्री की power x plus two divided by three x minus four minus seven is equal to two time of, ठीक है। यहां पर अगर मैं पेयरिंग कर लूं, यहां पर देखिए सिक्स एक्स और एक्स को अगर एक साथ मैं लिख दूं थ्री की पावर में, और यहां से मैं टू अगर कॉमन ले लूं तो ये थ्री एक्स माइनस फोर बना, थ्री एक्स माइनस फोर बना, और ये जो दोनों टर्म है माइनस एक्स माइनस टू, यहां से अगर मैं नेगेटिव साइन कॉमन ले लूं तो ये एक्स प्लस टू बनेगा, ठीक है, ये एक्स प्लस टू बनेगा और इसके डिवाइड में आपका जो पावर चल रही है वो चल रही है थ्री एक्स माइनस।
ठीक है, थ्री एक्स माइनस फोर, ठीक है। एल एच एस में अगेन हम कोई चेंज नहीं करेंगे, एज इट इज जो एक्सप्रेशन लिखा हुआ है उसको वैसा का वैसा ही लिखेंगे, three x minus four minus seven is equal to two time of. अब यहां पर आप देखना, ये जो डिनोमिनेटर में थ्री एक्स माइनस फोर है थ्री के एक्सपोनेंट में, इसका मैं दोनों टर्म में इंडिविजुअल डिवाइड कर दूं, दोनों टर्म में अगर मैं इसका इंडिविजुअल डिवाइड कर दूं, इसका डिवाइड यहां भी कर दूं मैं और इसका डिवाइड यहां भी कर दूं, तो यहां पर जो मुझे एक्सप्रेशन मिलेगा ये कंप्लीटली थ्री की पावर टू हो जाएगा, बिकॉज दिस और this cancel out to each other, और माइनस ये हो जाएगा x plus two upon three x minus four. तो ये अरेंजमेंट करने से हमें एक बेनिफिट हुआ कि एल एच एस में थ्री की पावर जो बन रहा था वैसा का वैसा यहाँ पर आर एच एस में थ्री की पावर हमें दिख रहा है, ठीक है। इसको मैं इस तरह से लिख सकता हूं, थ्री की power x plus two upon three x minus four minus seven is equal to two time of, in powers को अगर मैं अलग अलग कर लूं, थ्री की पावर टू अलग कर दूं और थ्री की power minus time of x plus two upon three x minus four अलग कर दूं, तो यहां से मैं इस एक्सप्रेशन को जो मुझे कॉमन दिख रहा है, आप लोगों को भी दिख रहा होगा कॉमन, ये जो एक्सप्रेशन है थ्री की पावर ये वाला और ये थ्री की पावर ये वाला, इसको लेट सपोज थोड़ी देर के लिए मैं एक अनदर वेरिएबल एज्यूम कर लेता हूं कि थ्री की power x plus two upon three x minus four, इसको अगर मैं थोड़ी देर के लिए टी एज्यूम कर लूं लेट सपोज, तो जो इक्वेशन मेरी बनेगी वो बनेगी t minus seven is equal to two time of three की पावर ये हो जाएगा नाइन, ठीक है, थ्री की पावर ये नाइन हो जाएगा और यहां पर नेगेटिव साइन है, दैट मीन्स ये टी की जगह हो जाएगा one by t. Cross multiply apply करूंगा तो ये हो जाएगा t square minus seven t is equal to eighteen, t square minus seven t minus eighteen equal to zero. तो ये जो इक्वेशन एक क्वाड्रेटिक बन चुकी है, इसको बाय आप क्वाड्रेटिक फॉर्मूला और स्प्लिटिंग टर्म से भी कर सकते हो। तो इसको मैं नाइनटी माइनस अगर टू टी लिख दूं, आई थिंक कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है, ninety minus two t, because eighteen के ऐसे दो फैक्टर हो जाएंगे नाइन और टू, तो यहां से टी कॉमन लेने के बाद ये बनेगा टी माइनस नाइन और माइनस टू हो जाएगा t, minus nine plus two t होगा, सॉरी ये, ठीक है। तो प्लस का टू कॉमन लेने के बाद t minus nine equal to zero हो जाएगा। दैट मीन्स यहां से टी के मुझे जो आंसर्स मिलेंगे, एक तो टी इक्वल टू नाइन मिलेगा और t equal to minus two मिलेगा। टी के दो फैक्टर मुझे मिल चुके हैं, टी माइनस नाइन और टी प्लस टू। तो यहां से टी की जो वैल्यू आएगी टी इक्वल टू नाइन और t equal to minus two. अब टी जो मैंने एज्यूम किया था वो क्या था, थ्री की power x plus two upon three x minus four equal to nine को मैं थ्री की पावर टू लिख सकता हूं, ठीक है। यहां थ्री की पावर जो x plus two upon three x minus four है, तो यहां पर नेगेटिव आंसर आ रहा है, दैट मीन्स यहां पर x की कोई भी वैल्यू इसको सेटिस्फाई नहीं करेगी। इसका मतलब इसको हमें क्या करना पड़ेगा, नेग्लेक्ट। और इस वैल्यू को सॉल्व करने के लिए यहां पर पावर्स को जब मैं कंपेयर करूंगा, क्योंकि दोनों के बेस सेम है, दैट मीन्स दोनों की पावर भी सेम होगी, तो इसको मैं यहां पर सॉल्व कर रहा हूं। तो यहां पर जो हमें x की जो वैल्यूज मिलेगी वो मिलेगी दोनों तरफ कंपेयर करने पे x plus two upon three x minus four ये डायरेक्टली इक्वल हो जाएगा टू के, दैट मीन्स हो गया x plus two equal to six x minus eight, eight इधर आएगा तो ये हो जाएगा ten equal to five x, और हमें यहाँ से एक्स का जो आंसर मिलेगा वो टू मिलेगा। दैट मीन्स एक ही सॉल्यूशन मिल रहा है हमें। सम ऑफ द सॉल्यूशन पूछा है, सिंगल सॉल्यूशन हमारा यहाँ आया, दैट मीन्स ये कितना हो जाएगा टू, तो इसका आंसर आ जाएगा आपका टू। ठीक है, तो ये बेसिकली क्वाड्रेटिक का अप्रोच थी, इसके अंदर नंबर ऑफ सॉल्यूशंस और उसका सम पूछा हुआ था। तो जब भी इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं तो आप दोनों तरफ ये देखो सिमिलरिटी की दोनों को बेसिस थ्री की पावर और यहाँ भी जो थ्री की पावर टर्म बन रही है इनको आप सेम कैसे बना सकते हो। जनरली एक्सपोनेंट का ही क्वेश्चन है और इसमें चांसेस हैं कि क्वाड्रेटिक, बाई क्वाड्रेटिक या क्यूबिक फर्दर इक्वेशंस फॉर्म हो सकती हैं और उनको फिर हम पॉलिनोमियल या, अ, सॉल्यूशन ऑफ इक्वेशंस के मेथड से सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, सेकंड क्वेश्चन पे चलते हैं हम। सेकंड वाला क्वेश्चन आपको दिया हुआ है कि थ्री मॉड एक्स माइनस थ्री का whole square equal to mod x plus seven. ठीक है, ये एक इक्वेशन हमें गिवन है और आपसे पूछा गया है कि द नंबर ऑफ सॉल्यूशंस कितने होंगे जिसके लिए ये डिफाइन होना चाहिए, डिफाइन या एग्जिस्ट एक ही बात है, ये डिफाइन होना चाहिए। ठीक है, नंबर ऑफ सॉल्यूशन पूछे हैं जिसके लिए ये डिफाइन होना चाहिए। तो सबसे पहले मैं क्या काम करूंगा कि इस इक्वेशन को सॉल्व कर लेते हैं। अगर यहां पर मॉड नहीं होता, मैग्नीट्यूड या मतलब मॉड नहीं होता, तो आप इसको इजीली होल स्क्वायर करके सॉल्व कर सकते थे। लेकिन मॉड हमेशा क्या होता है, जिसके अंदर जो वेरिएबल अवेलेबल होता है मोड के अंदर, वहां से पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों वैल्यू पॉसिबल है। ठीक है, तो लेट सपोज मैं थोड़ी देर के लिए मान लेता हूं कि लेट जो मॉड ऑफ एक्स है इसको मैं टी एज्यूम कर लेता हूं। मॉड ऑफ एक्स को मैंने क्या कर लिया, टी एज्यूम कर लिया। तो ये इक्वेशन मेरी कन्वर्ट हो जाएगी three t minus three whole square equal to three plus t plus seven. ठीक है, t plus seven whole square open कर दो इसका, ये हो जाएगा नाइन टी स्क्वायर प्लस नाइन, ठीक है, और ये हो जाएगा आपका माइनस का eighteen t equal to t plus seven. ठीक है, दैट इज हो जाएगा नाइन टी स्क्वायर माइनस एटीन और ये इधर आएगा तो माइनस का नाइनटीन टी हो जाएगा। ठीक है, और सेवन इधर आएगा तो ये हो जाएगा प्लस का two is equal to zero. Again एक और क्वाड्रेटिक इक्वेशन फॉर्म हो चुकी है। ठीक है, आपको यहां से दिख रहा होगा कि इसके दो फैक्टर पॉसिबल है by applying middle term splitting. ठीक है, नाइन इंटू टू एटीन हो जाएगा, एटीन के दो फैक्टर एटीन और वन सेल्फ ही होंगे, तो इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं कि ninety square minus eighteen t minus t plus two is equal to zero. By taking ninety common, t minus two minus one, t minus two equal to zero. That means यहां पर हम ऐसा बोल सकते हैं कि t इक्वल टू, एक तो आपका आंसर आ जाएगा वन बाय नाइन और दूसरा वाला जो आंसर पॉसिबल है t इज इक्वल टू ये है आपका टू।
दो वैल्यू यहाँ से पॉसिबल है, t equal to one by nine और t equal to two. अब t हमने इसको एज्यूम किया है मॉड ऑफ x को, तो वैल्यू हम सब्स्टिट्यूट कर देते हैं mod of x equal to one by nine और सिमिलरली यहाँ पर मॉड ऑफ x टू के इक्वल हो जाएगा। तो हम ऐसा बोल सकते हैं कि x प्लस माइनस टू होगा और यहाँ पर जो x होगा वो प्लस माइनस वन बाय नाइन होगा, ठीक है। तो चार सॉल्यूशन हमें x के यहाँ से मिल रहे हैं, लेकिन जल्दबाजी में ऐसा नहीं कि आपको आंसर फोर पुट कर देना है। इसे बोला है कि ये एग्जिस्ट करना चाहिए, root x into x minus three आपका एग्जिस्ट करना चाहिए। तो आपको पता होगा कि रूट के अंदर जो वैल्यू होती है, स्क्वायर रूट में जो अंदर वैल्यू होती है वो ऑलवेज पॉजिटिव और जीरो हो सकती है। It can be always positive और जीरो। तो हम ऐसा बोल सकते हैं कि रूट के अंदर जो वैल्यू है, ये वाली वैल्यू है, इसकी मैं बात कर रहा हूं, जो x x माइनस थ्री है, it should be greater than equal to zero for define या एग्जिस्ट करने के लिए। या तो ये जीरो हो सकता है या जीरो से क्या होगा, ग्रेटर होगा, ठीक है। तो यहां से नंबर लाइन पर अगर मैं इसको रिप्रेजेंट करूं, क्रिटिकल इसके पॉइंट निकालूं, तो यहाँ x इक्वल टू जीरो वाला पॉइंट होगा, ये x इक्वल टू थ्री वाला पॉइंट होगा, ठीक है। x इक्वल टू थ्री वाला पॉइंट होगा या जीरो वाला पॉइंट होगा। अब x की अगर मैं क्या निकालना चाहूं, डोमेन निकालना चाहूं, डोमेन का मतलब होता है कि x की ऐसी वैल्यूज जो फंक्शन को डिफाइन करे या उसको एग्जिस्ट करे। तो इसकी वैल्यूज निकालने के लिए मैं क्या करूंगा कि इसके जो क्रिटिकल पॉइंट आए हैं, क्रिटिकल पॉइंट का मीनिंग ये होता है कि जहां पर आपका फंक्शन जीरो हो रहा है, उस क्रिटिकल पॉइंट के बियॉन्ड इसके मैं साइन निकाल लेता हूं कि कहां पर ये प्लस है और कहां पर माइनस है, ठीक है। तो थ्री के आगे अगर मैं कोई भी वैल्यू इसके अंदर पुट करता हूं, थ्री के बियॉन्ड, थ्री से आगे अगर फोर फाइव सिक्स कोई भी वैल्यू मैं पुट करता हूं, तो ये हमेशा मुझे पॉजिटिव रिजल्ट देगा, ये हमेशा मुझे क्या देगा, पॉजिटिव रिजल्ट देगा, ठीक है। जीरो से थ्री के बीच की आप कोई भी वैल्यू ले लो, ये हमेशा मुझे नेगेटिव रिजल्ट देगा। और जीरो के पीछे की तरफ माइनस वन माइनस टू आप कोई भी वैल्यू ले लो, ये वापस मुझे क्या देगा, पॉजिटिव रिजल्ट देगा। इसका मतलब ये हो गया कि x जो होगा, x जो होगा आपका वो माइनस इनफाइनाइट से जीरो हो सकता है, माइनस इनफाइनाइट से जीरो हो सकता है यूनियन, या फिर ये हो सकता है आपका three to infinite, three to infinite, ठीक है। ये ब्रैकेट जो बिग ब्रैकेट्स होते हैं ये हम तब लगाते हैं जब साथ में ग्रेटर देन या इक्वल के साथ में कौन सा साइन हो, इक्वल वाला साइन भी हो, तब हम इस साइन को लगाते हैं, अदरवाइज ब्रैकेट स्मॉल ही रहते हैं। अब आप चेक कर लो कि आपके जो सॉल्यूशंस आए हैं प्लस माइनस वन बाई नाइन और प्लस माइनस टू, क्या वो इसके अंदर लाई कर रहे हैं क्या, क्या वो इसके अंदर लाई कर रहे हैं क्या। अगर मैं प्लस माइनस टू की बात करूं तो x इक्वल टू टू जीरो से थ्री के बीच में आता है, इसका मतलब हो गया कि x इक्वल टू टू जो होगा मैं नहीं ले सकता, x इक्वल टू टू को मैं नहीं ले सकता, क्योंकि अगर टू मैंने ले लिया तो ये जो रूट होगा वो कैसा हो जाएगा, रूट कैसा हो जाएगा आपका, अनडिफाइंड, मतलब नेगेटिव आ जाएगा। ये प्रोसेस बताने के पीछे मेरा रीजन ये है कि आपको नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट करके इसका डोमेन निकालना आना चाहिए। वैसे आप जो चार सॉल्यूशंस आए, इन चारों सॉल्यूशन को इसमें पुट करके भी चेक कर सकते हो कि कौन सा बनेगा और कौन सा नहीं बनेगा। तो x इक्वल टू टू इसको सेटिस्फाई नहीं करेगा। x इक्वल टू माइनस टू की अगर मैं बात करूं, x इक्वल टू अगर मैं माइनस टू की बात करूं तो जीरो के पीछे यहां माइनस वन होगा, यहां माइनस टू होगा। इसका मतलब हो गया कि माइनस टू को मैं ले सकता हूं। Minus two into minus three that is minus five into कितना होगा ये माइनस टू प्लस का टेन, दैट मीन्स ये इसको क्या करेगा, डिफाइन करेगा, एग्जिस्ट करेगा। तो इसका मतलब ये होगा कि x इक्वल टू टू मैं ले सकता हूं। Similarly x equal to one by nine मैं नहीं ले सकता वापस, क्योंकि जीरो से थ्री मुझे एक्सक्लूड करना है, हटाना है। तो x इक्वल टू वन बाय nine वाला जो पोर्शन है, ये वाला x इक्वल टू वन by nine, इसको मैं नहीं इंक्लूड कर सकता। सिर्फ ऐसे ही आप x इक्वल टू वन by minus one by nine को इंक्लूड कर सकते हो, बिकॉज ये जीरो के इधर आएगा, ठीक है। तो इसके कितने सॉल्यूशंस आ जाएंगे, द नंबर ऑफ सॉल्यूशन इसने पूछा है, तो इसके जो सॉल्यूशंस होंगे वो टू होंगे। x इक्वल टू क्या हो जाएगा, एक तो माइनस टू और x इक्वल टू हो जाएगा माइनस वन बाय नाइन, ये इसके सॉल्यूशंस आएंगे, ठीक है। तो दो सॉल्यूशन इसके पॉसिबल है। सेम क्वेश्चन से दोनों इक्वेशन के ऊपर बेस्ड थे, क्वाड्रेटिक किसके अंदर अप्लाई हो रहा था। देन उसके बाद फिर हमने एक कंसेप्ट सीखा कि डोमेन कैसे निकालते हैं, या किसी फंक्शन को हमें अगर एग्जिस्ट करना है, डिफाइन करना है, तो रूट के अंदर वो तभी डिफाइन होगा जब उसकी वैल्यू या तो जीरो हो या फिर ग्रेटर देन जीरो हो, ठीक है। नेक्स्ट थर्ड क्वेश्चन पे मूव करते हैं। थर्ड नंबर का क्वेश्चन आपको ये बोल रहा है कि the least number which when divided by eight, nine, twelve और fifteen leaves a remainder one in each case, ठीक है। एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन है, एचसीएफ और एलसीएम की एप्लीकेशन का क्वेश्चन है। आपसे पूछा है कि लीस्ट नंबर कौन सा होगा व्हेन डिवाइडेड बाय, इन सब नंबर्स को डिवाइड करने के बाद में रिमाइंडर दे रहा है हर केस में वन, ठीक है। तो इन सब नंबर से आप डिवाइड करो, when divided by this numbers, इसका मतलब ये होगा कि वो जो भी नंबर होगा इनसे हमेशा ग्रेटर ही आएगा, ठीक है। तो मैं ऐसा बोल सकता हूं कि इस तरह के क्वेश्चन के केसेस में आप क्या करोगे, जो नंबर्स गिवन है उनका एलसीएम निकाल लो एट, नाइन, ट्वेल्व और फिफ्टीन का, और जो रिमाइंडर आ रहा है उसको क्या कर दो, ऐड कर दो। रिमाइंडर को क्या कर दो, ऐड कर दो, क्योंकि एलसीएम से जो आंसर आएगा वो नंबर इन सबसे डिविजिबल होगा, कंप्लीटली डिविजिबल होगा, तो उसका रिमाइंडर क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। लेकिन हमें रिमाइंडर कितना बचाना है, हर केस में रिमाइंडर वन आना चाहिए। दैट मीन्स जो रिमाइंडर आ रहा है उसी को हम क्या कर देंगे, फाइनल आंसर में ऐड कर देंगे। तो इसका मतलब इसका जो एलसीएम आएगा एट, नाइन, ट्वेल्व और फिफ्टीन, आई थिंक इसका एलसीएम जो आना चाहिए वो थ्री सिक्सटी आना चाहिए प्लस वन, इसका मतलब आंसर हो जाएगा आपका थ्री सिक्सटी वन, इसका आंसर हो जाएगा थ्री सिक्सटी वन, ठीक है। सिंपल क्वेश्चन है। इसका रिवर्स अगर आप लोगों से पूछ लिया जाए, ठीक है, लैंग्वेज पे ध्यान रखना होता है हमें। The least, the number when which divide ठीक है, अगर वो नंबर डिवाइड कर रहा है इन सब नंबर को, तो उस केस में फिर हम एचसीएफ निकालेंगे यार, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन पे मूव करते हैं। The number of three digit number that the product of the digits in the that number is the prime, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है। आपको ऐसे तीन डिजिट के नंबर्स बताने हैं कि ऐसे कितने नंबर्स पॉसिबल हैं जिनके डिजिट्स को अगर आप प्रोडक्ट कर रहे हो, मल्टीप्लाई कर रहे हो, तो वो नंबर्स प्राइम होने चाहिए यार। प्रोडक्ट जो आना चाहिए वो प्राइम होना चाहिए, ठीक है। अब डिजिट्स हमारे पास में जो अवेलेबल है, देखो तीन डिजिट का नंबर है, इसको हम सोचेंगे थॉट प्रोसेस से। इस तरह के क्वेश्चन करते हैं हम थॉट प्रोसेस, ठीक है। आपकी थॉट प्रोसेस आपको बिल्ड करनी है तो इस तरह के क्वेश्चन आप देख लो कि कैसे करते हैं। देखो तीन डिजिट के नंबर की बात हो रही है। अब आप एक बात सोचो कि इन सबके डिजिट्स को अगर मैं मल्टीप्लाई करूंगा तो जो नंबर मेरा प्राइम आएगा, तो चांसेस है कि वो प्राइम से ही बनना चाहिए। तो हमारे पास में जो प्राइम नंबर अवेलेबल है, हमारे पास में जो प्राइम नंबर अवेलेबल है डिजिट्स में टू है, ठीक है, थ्री फाइव सेवन, ये हमारे पास प्राइम नंबर है, डिजिट्स में अवेलेबल है, ठीक है। नाइन प्राइम होता ही नहीं है, इसके आगे हमें फिर लेना ही नहीं है, ये डिजिट्स होते हैं। ऐसे वन तो प्राइम नहीं होता, हम ये बोल सकते हैं कि वन प्राइम नहीं होगा because one is neither prime nor composite. तो अभी हमने वन की बात नहीं की है बिल्कुल भी, ठीक है। अब आपके पास जो नंबर्स हैं वो अवेलेबल है टू थ्री फाइव और सेवन। अब आप एक बात बताओ कि अगर इन नंबर्स को मैं यहां पर प्लेस करूंगा तो इनका जो प्रोडक्ट आएगा वो प्राइम होगा क्या कभी यहाँ? क्योंकि टू और थ्री अगर सात आ गए तो टू थ्री या सिक्स हो जाएगा, थ्री और फाइव सात आ गए तो फिफ्टीन हो जाएगा, फाइव और सेवन आ गए तो कितना हो जाएगा, थर्टी फाइव हो जाएगा। तो इन नंबर्स के साथ में मुझे क्या करना होगा कि दो दो के पेयर तो कभी भी आएंगे नहीं है। दो दो के पेयर का मतलब हो गया कि टू और थ्री साथ में कभी भी नहीं आ सकते, थ्री और फाइव साथ में कभी नहीं आ सकते, फाइव और सेवन साथ में कभी आ ही नहीं सकते। ऐसे टू और फाइव भी नहीं आएगा, टू और सेवन भी नहीं आएगा, मतलब ये आपस में कभी भी यहां पर रिपीट नहीं हो सकते। इसका मतलब यहां से मुझे एक चीज पता चली कि मुझे इन दोनों प्लेसेस पे, इन तीन डिजिट के प्लेसेस है, ठीक है, तीन प्लेसेस है तीन डिजिट में नंबर में, तो कोई भी दो प्लेसेस पर मुझे हमेशा ओनली वन पुट करना पड़ेगा, क्योंकि वन से मल्टीप्लाई होने पर जो नंबर आपका आएगा इनमें से, वन से अगर मैं टू को मल्टीप्लाई करूं तो टू आएगा, वन को थ्री से मल्टीप्लाई करूं थ्री आएगा, फाइव सेवन, ऐसे सेम नंबर आएगा, और ये सारे नंबर्स क्या होंगे, प्राइम होंगे। इसका मतलब यहां से मुझे एक बात पता चली कि कम से कम जो दो प्लेस है, एग्जैक्ट जो दो प्लेस है, इन पे वन वन आएगा, इन दोनों प्लेसेस पे क्या आएगा, वन वन आएगा। लेकिन चांसेस ये भी तो है कि जरूरी थोड़ी कि दोनों यहीं यहीं आए, हो सकता है कि ये वन यहां आ जाए और एक यहां आ जाए, ऐसे ऐसे भी हो सकता है कि ये वन यहां आ जाए और यहां आ जाए, ऐसे तीन आपको केसेस बनेंगे यहां पर, ठीक है, क्लियर यहां तक। अब वन वन हमने लोगों ने यहां पुट कर दिया, हमने यहां पर वन यहां पुट कर दिया, वन यहां कर दिया, यहां और यहां कर दिया, तीन हमने केस बना लिए, इसके अलावा वन की कोई कोई प्लेस नहीं है, ठीक है।
अब यहां से एक चीज हमें पता चलती है कि एक एक प्लेस हमारे पास में बाकी है अभी थ्री डिजिट का नंबर बनाने के लिए। तो एक चीज बताओ कि क्या यहां पर इन चारों नंबर में से कोई भी नंबर अगर एक यहां पर आ जाए तो उसका डिजिट ऑलवेज क्या होगा, प्राइम होगा। That means अगर यहां टू आ जाए तब भी प्राइम होगा, थ्री आ जाए तब भी प्राइम होगा, फाइव आ जाए तब भी प्राइम होगा और सेवन आ जाए तब भी क्या होगा, प्राइम होगा। इसका मतलब हो गया कि यहां से मैं कितने नंबर बना सकता हूं, फोर नंबर्स मैं बना सकता हूं। One one two, one one three, one one five और वन वन सेवन, ये चार नंबर मैं यहां से बना सकता हूं। सेम केस मैं सेकंड में डिस्कस करूंगा यहां पर वही कि इस प्लेस पर टू आ सकता है, थ्री आ सकता है, फाइव आ सकता है और सेवन आ सकता है। इन चारों में से कोई भी एक अगर नंबर आ जाए तब भी इनका जो प्रोडक्ट होगा डिजिट्स का वो क्या होगा, प्राइम ही होगा। इसका मतलब ये होगा कि यहां से भी मैं चार नंबर बना सकता हूं और यहां पर भी टू, थ्री, फाइव और सेवन में से यहां पर भी मैं चार नंबर बना सकता हूं। ठीक है, तो टोटल नंबर जो बनेंगे वो ट्वेल्व नंबर्स बनेंगे। कितने बनेंगे टोटल नंबर, ट्वेल्व नंबर बनेंगे यहाँ पर। ठीक है, तो इसका करेक्ट जो आंसर आएगा वो ट्वेल्व आएगा। तो ये प्योरली आपका थॉट प्रोसेस पर था। प्राइम नंबर का आपको नॉलेज होना चाहिए। इसके साथ में तीन डिजिट्स के नंबर अगर दिख रहे हैं तो आपको ये पता होना चाहिए कि दो डिजिट पर मुझे दो प्लेसेस पर सेम डिजिट प्लेस करना होगा और वो भी वन ही कर सकता हूं, वन के अलावा कोई और पॉसिबिलिटी है ही नहीं यहां पर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं अपना, क्वेश्चन नंबर सिक्स। ठीक है, question number five. Question number five again आपका नंबर से रिलेटेड है कि all the numbers are arrange from one to two thousand nine are written in one after one. एक के बाद एक हमने क्या लिखे, एक से लेकर टू थाउजेंड नाइन तक नंबर्स लिखे। आपको इसके अंदर ये बताना है कि the number of digit in the number, इन सबको मिलाकर जो नंबर बना उसमें टोटल नंबर ऑफ डिजिट्स कितने होंगे यार, कितने उसके अंदर डिजिट्स होंगे। ठीक है, अब जो ये क्वेश्चन है ये भी आपका एक थॉट प्रोसेस के ऊपर है, फिर आपको सोचना है बस, ना तो इसमें कोई फॉर्मूला अप्लाई करना है, ठीक है, कोई फॉर्मूला इसके अंदर अप्लाई नहीं करना, आपको सिर्फ सोचना है कि आप डिजिट्स को कैसे कैसे अरेंज कर सकते हो। ओनली थॉट पावर के ऊपर क्वेश्चन है, उससे आप इस क्वेश्चन को किल कर सकते हो। हम बात करते हैं डिजिट्स की। ठीक है, बिल्कुल कॉमन बेसिक सेंस हमें लगाना है। बेसिक सेंस मेरा ये बोलता है कि वन से लेकर नाइन तक अगर मैं नंबर लिखूंगा, एक से लेकर अगर मैं नौ तक नंबर लिखूंगा, जो टोटल आएंगे वो नाइन ही आएंगे क्या? नाइन डिजिट आएंगे इसमें, कितने आएंगे? नाइन डिजिट आएंगे। एक से लेकर नौ तक में नाइन डिजिट आएंगे, ये वन वन डिजिट के हो गए। फिर आगे अगर मैं सोचूं कि टेन से लेकर नाइनटी नाइन तक, टेन से लेकर नाइनटी नाइन तक ये जो है टू डिजिट नंबर है, टू डिजिट नंबर है, ठीक है, टू डिजिट नंबर है टेन से लेकर नाइनटी नाइन तक। तो पहले तो मैं ये पता करूं कि यार टेन से लेकर नाइनटी नाइन तक टोटल नंबर है ही कितने यार।
तो 10 से लेकर 99 तक कंटिन्यूस नंबर अगर आपको निकालने हो, ठीक है, तो इसकी शॉर्ट ट्रिक या लॉजिक आप लोगों को पता ही होगा कि ए से लेकर बी तक के अगर आपको नंबर्स निकालने हैं, इनके बीच में कितने नंबर्स है या टोटल यहाँ ए से लेकर बी तक कितने नंबर है, तो हम ऐसा ही करते हैं B minus A plus one, B minus A plus one, यही करते हैं। तो इसका मतलब ये हो गया कि 10 से लेकर 99 का जो गैप है वो कितना है 89, और प्लस वन कर देंगे तो कितना हो जाएगा 90, तो 90 नंबर्स होंगे इसके बीच में, ठीक है। लेकिन अब इसके आगे हमें ये सोचना है कि जब वो 90 नंबर्स आएंगे, हर एक नंबर में दो दो डिजिट है, तो 90 नंबर्स में कितने डिजिट होंगे, 180 डिजिट, यही होगा, 180 डिजिट्स होंगे इसके अंदर, ठीक है। क्योंकि 90 नंबर जब आएंगे और हर नंबर में दो दो डिजिट है तो 90 नंबर्स में 180 डिजिट होंगे। बस यही फॉलो कर लो आप, इसी सीक्वेंस को फॉलो करते जाओ, आपका आंसर आ जाएगा। अभी अब 99 के बाद 3 डिजिट के जब हम नंबर लेंगे 101 से लेकर, अ, 100 से लेकर, सॉरी 100 से लेकर ट्रिपल नाइन तक, इस केस में 100 से लेकर ट्रिपल नाइन तक, इस केस में जब आप करोगे 999 में से 100 माइनस करोगे तो 899 आएगा। कितना आएगा, 899। और 899 का मतलब ये हो गया, और प्लस वन और करना पड़ेगा हमें, ठीक है, गैप तो हमने देख लिया, तो प्लस वन और करके ये कितना हो जाएगा 900, 900, ठीक है। अब 900 में आप ये सोचो कि हर एक नंबर में तीन तीन डिजिट आ रहे हैं, तो इतने नंबर्स में कितने डिजिट आएंगे, तो इसको मल्टीप्लाई बाय 3 करना होगा, इसका मतलब कितना हो जाएगा 2700 डिजिट्स, डिजिट्स हो जाएंगे। आई बात समझ में, ठीक है, 2700 डिजिट्स हो जाएंगे। तो अभी हमने थ्री थ्री, अ, डिजिट्स वाले नंबर्स कैलकुलेट कर लिए। देन इसके बाद अब आता है हमारे पास में 1000 से लेकर, कहां से लेकर, 1000 से लेकर, अब आगे तक तो चलना नहीं है, हमें 2009 तक ही चलना है। तो 2009 तक इसमें जो नंबर्स होंगे इसके बीच में कितने होंगे, 1010, 1010 होंगे, क्योंकि 2009 में से 1000 माइनस करोगे तो 1009 आएगा और प्लस वन करोगे तो 1010। इसका मतलब ये हो गया कि 1010 को मल्टीप्लाई बाय करना पड़ेगा 4 से, तो ये आ जाएगा कितना, 4040 डिजिट्स होंगे। कितने होंगे, 4040 डिजिट्स होंगे, ठीक है। बस यहां तक ये मैं करना था। अब इन सबको ऐड कर लो, कितना हो जाएगा ये सिंपल सा एडिशन है, 4040, उसके बाद आपको 2700 ऐड करना है, ठीक है, उसके बाद 180 और 9 करना है, तो डायरेक्टली 189 कर लेते हैं। तो इसका जो सम आपको मिलेगा 9 2 कितना हो जाएगा, 9 और 6, तो 6929 इसका आंसर होगा, 6929 इसका आंसर होगा। इसका मीनिंग ये हो गया कि इसके अंदर जो नंबर ऑफ, अ, डिजिट्स बनेंगे, जो नंबर आपका फ्रेम होगा उसके अंदर कितने डिजिट्स होंगे, 6929। तो ये प्योरली थॉट प्रोसेस के ऊपर बेस्ड क्वेश्चन था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 6, A three digit number, again number theory का क्वेश्चन है आपका। तो आप देख रहे होंगे कि number theory का वेटेज, जैसे लास्ट वीडियो में भी मैंने बोला था कि number theory का वेटेज हमेशा से ही ज़्यादा होता है। जितने क्वेश्चन एज वेल एज आपके सेक्शन ए मतलब पार्ट ए में पूछे जाते हैं उतने ही क्वेश्चन पार्ट बी में भी आपको मिलेंगे ज़्यादातर क्वेश्चन number theory के। इस क्वेश्चन को करते हैं। देखो तीन डिजिट का एक नंबर है X Y Z divided by eight. Eight से जब हम उसको डिवाइड करते हैं तो हमें एज अ क्वेश्चन मिलता है टू डिजिट का नंबर जेड एक्स और रिमाइंडर मिलता है वाई। ठीक है, रिमाइंडर मिलता है वाई। तो इसको क्या मैं ऐसे लिख सकता हूं, डिवीजन एल्गोरिथम लगा के, डिवीजन एल्गोरिथम लगा के मैं ये बोल सकता हूं कि एक्स वाई जेड जो थ्री डिजिट का नंबर है, तो सबसे पहले तो ये बताओ कि एक्स वाई जेड को हम लिखेंगे कैसे। जैसे टू डिजिट के नंबर को अगर वो एक्स वाई नंबर है तो उसको क्या लिखेंगे, टेन एक्स प्लस वाई। तो सिमिलरली इसको भी मैं ऐसे लिखूंगा क्योंकि इसकी जो प्लेस वैल्यू है एक्स की हंड्रेड है तो ये हो जाएगा hundred x ten y plus z. ये थ्री डिजिट के नंबर को लिखने का तरीका है। तो ये बोला गया है कि इसको जब मैं क्या करूंगा, एट से डिवाइड करूंगा, इस नंबर को एट से डिवाइड करूंगा तो जो मुझे क्वेश्चन मिल रहा है वो क्या मिलेगा, जेड एक्स। तो डिवीजन एल्गोरिथम ये बोलती है कि आपका जो डिविडेंड होगा वो quotient into divisor plus remainder होगा। तो एट से किसको मल्टीप्लाई कर देंगे, टेन जेड प्लस एक्स को, और प्लस आपको एक रिमाइंडर मिल रहा है वाई, वाई एक रिमाइंडर मिल रहा है। तो इस इक्वेशन को सॉल्व कर लेते हैं। लेट सपोज कुछ रिलेशन हमें मिलेगा यहाँ पर, यहाँ पर कुछ रिलेशन मिलेगा, ये हो जाएगा eighty z plus eight x plus plus y plus y. ठीक है, सॉल्व करते हैं। देखो आ, ये इधर आएगा तो ये हो जाएगा नाइन्टी टू एक्स और टेन वाई और वाई ये हो जाएगा नाइन वाई और ये हो जाएगा माइनस का सेवेंटी नाइन जेड। ठीक है, एक्स वाई जेड में एक इक्वेशन आ चुकी है, इस तरह से ये बनेगा। अब एक्स वाई जेड हमें इनिशियली पता है कि ये क्या है, आपके डिजिट्स हैं। एक तरीका तो ये है कि डिजिट्स की वैल्यू प्लेस करते हुए जाओ एज्यूम करके, लेकिन वो मेथड बहुत लेंदी हो जाएगा, टाइम कंज्यूमिंग होगा। तो इसको हम कुछ इस तरह से अरेंज कर सकते हैं। देखो मैं इसको इस तरह से लिख सकता हूँ, nine y equal to seventy nine z minus ninety two x, इस तरह से मैं लिख सकता हूँ। तो y इक्वल टू ये हो जाएगा seventy nine z minus ninety two x divided by nine, इस तरह से मैं इसको अरेंज कर सकता हूँ। अब ये अरेंजमेंट बनाने का फायदा क्या है आप लोग देखना। ये अरेंजमेंट बनाने का फायदा ये है कि अब z और x को आप क्या कर सकते हो, एज्यूम कर सकते हो, वैल्यू पुट करके चेक कर सकते हो, और ये ऐसी वैल्यू होंगी जिसको इस न्यूमिनेटर को सिंप्लीफाई करने के बाद में नाइन से वो परफेक्टली डिविजिबल हो जाए, नाइन से वो परफेक्टली डिविजिबल हो जाए। इसका मतलब ये हो गया कि यार ये जो नंबर आना चाहिए ये नाइन से डिविजिबल होना चाहिए, क्योंकि y क्या है, एक आपका डिजिट है, मतलब इंटीजर वैल्यू है y, है ना। तो अगर ये नाइन से डिविजिबल है तो आप रैंडमली इनको चेक भी कर सकते हो, और यहां से एक हम एजम्पशन ये भी कर सकते हैं कि यार z जो होगा इसके अंदर एजम्पशन हम ये भी कर सकते हैं कि z जो होगा ऑलवेज ग्रेटर देन x होगा।
Z जो होगा ऑलवेज ग्रेटर देन x होगा, क्योंकि मुझे इसको पॉजिटिव बनाना है, इसको मुझे क्या बनाना है, पॉजिटिव बनाना है, तो z जो होगा वो ऑलवेज ग्रेटर देन x होगा, ठीक है। अगर यही क्वेश्चन आपका एमसीक्यू फॉर्म में आता है तो आप इजीली ऑप्शन की हेल्प से कर सकते थे इसको। अब z और x की वैल्यूज को एज्यूम करना अभी थोड़ा सा यहाँ लेंदी है, ठीक है। एक चीज हमने निकाल ली कि z x से बड़ा होगा, ये तो होगा, ठीक है, z x से बड़ा होगा। तो इसको हम ऐसा कर सकते हैं कि थोड़ा सा और ब्रेक कर ले, मतलब इन नंबर्स को इस तरह से और अरेंज कर ले कि नाइन से डिविजिबल हो जाए। तो नाइन से डिविजिबल करने के लिए हम इस तरह का काम इसके अंदर अरेंजमेंट कर सकते हैं कि यार ये जो y है, ये जो y है सेवेंटी नाइन जेड को हम सेवेंटी टू जेड नाइन से डिविजिबल बना देते हैं, प्लस आपका बचेगा ये सेवन जेड, प्लस कितना बचेगा सेवन जेड। सिमिलरली नाइनटी टू को मैं इस तरह से लिख सकता हूं कि ninety x minus two x, ninety x minus two x, ठीक है। तो y इक्वल टू ये हो गया seventy two z minus ninety x, इस एक चीज को अलग कर लो क्योंकि ये नंबर जो होगा वो ऑलवेज डिविजिबल होगा, plus seven z minus two x divided by nine, divided by nine. अब यहां पर देखना आप लोग कि इस केस में इसको तो मुझे चेक करने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है, इसको मुझे कोई जरूरत नहीं है चेक करने की, बिकॉज ये ऑलवेज डिविजिबल होगा नाइन को। अब जो मेरे पास में पोर्शन बच रहा है वो बच रहा है seven z minus two x divided by nine वाला। तो z और x की वैल्यू ऐसी कौन सी मैं पुट करूं जिससे ये नाइन से डिविजिबल हो जाए, और ये भी पता है कि z किससे बड़ा होना चाहिए, x से ग्रेटर होगा। तो जो पॉसिबल वैल्यूज हैं वो आपकी, आ, टू और वन हो सकती है, टू और वन हो सकती है, सेवन टू जा फोर्टीन माइनस, टू नहीं होगा ये, ठीक है, टू और वन हो सकती है, थ्री और टू हो सकती है, ठीक है, फोर और थ्री हो सकती है, फाइव और फोर हो सकती है। इस तरह से ये सोन चलता रहेगा। तो इनमें से हम जब इसको चेक करेंगे तो ये जो फाइव फोर है, ये फाइव फोर वाली जो वैल्यू है, ठीक है, फाइव फोर वाली जो वैल्यू है, इसको क्या कर देगी, डेफिनेटली सेटिस्फाई कर देगी, क्योंकि सेवन फाइव या thirty five minus eight that is twenty seven, और ट्वेंटी सेवन जो होगा वो नाइन से डिविजिबल हो जाएगा। इसका मतलब ये हो गया, इसका मीनिंग ये हो गया कि z जो होगा, z जो होगा वो फाइव होगा, x जो होगा वो कितना होगा फोर, और जो y होगा वो कितना होगा थ्री। तो नंबर जो हमारा बनेगा वो फोर थ्री फाइव, ये नंबर होगा थ्री डिजिट का, ठीक है। जो नंबर बनेगा वो बनेगा फोर थ्री और फाइव। तो इस तरह से आप इस क्वेश्चन को कर सकते हो। इसमें हमने बेसिकली कुछ नहीं किया, एक्सपांडेड फॉर्म का यूज किया है और नंबर्स की डिविजिबिलिटी का यूज किया है, और तीसरा कोई कंसेप्ट नहीं लगाया है इसके अंदर। क्लियर ये? तो ये number theory का क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन पर चलते हैं। What is the value of this function where it is denoted greatest integer function. Greatest integer function का मैं आपको पहले इंट्रोडक्शन दे देता हूं कि एक्चुअली होता क्या है ये। ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन का मतलब ये होता है कि मान लो, जैसे मैं कोई एग्जांपल दूं आपको, सॉल्यूशन बताने से पहले मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं कि इस, ये एक जादू वाला डिब्बा है, ठीक है, बॉक्स है यार, मैजिक बॉक्स है ये।
जादू वाला एक डिब्बा है, इसके अंदर एक बच्चे को बोला जाता है कि यार यहाँ एक बच्चा है, तो बोला जाता है कि इसमें से पैसे निकालने हैं तेरे को। बच्चे में क्या निकालना है, इसमें से पैसे निकालने हैं तेरे को। इसके अंदर फाइव रुपीज और ट्वेंटी पैसे ये रखे हुए हैं, फाइव रुपीज और ट्वेंटी पैसे ये रखे हुए हैं, ठीक है। और ये जो मैजिक बॉक्स है, ये जो डब्बा है, यही हमारा क्या है, greatest integer function, G I F, ठीक है, ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन है। तो उस बच्चे को बोला गया कि यार तेरे को इसके अंदर से हाथ डाल के पैसे निकालने हैं, और उसको ये भी पता है कि इसके अंदर पांच रुपए और बीस पैसे हैं, ठीक है। तो बच्चा निकला समझदार, तो समझदार है तो उसने क्या किया, वो किस पे हाथ मारेगा, डायरेक्ट पांच रुपए पे हाथ मारेगा, फाइव रुपीज के ऊपर। तो ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन का मतलब ये हो गया कि अगर आपके पास डेसिमल वैल्यू है, ठीक है, इस फंक्शन के अंदर अगर कोई डेसिमल वैल्यू है, जैसे फाइव पॉइंट टू मैंने लिखा ही, ठीक है, इसके अंदर कोई डेसिमल वाली वैल्यू है फाइव पॉइंट टू है, तो इसमें से ऑलवेज जो वैल्यू बाहर निकल के आएगी जी I F से, वो इंटीजर वैल्यू ही निकल के आएगी, इंटीजर वैल्यू ही निकल के आएगी। तो फाइव इसका क्या होगा, आंसर होगा, ठीक है। तो जी I F में भी कुछ इस तरह से ही आपको सोचना है। अब इस क्वेश्चन पे आते हैं, हमारे क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन में आपको दिया हुआ है कि root one, root two, root three से लेकर सो ऑन रूट हंड्रेड तक वैल्यूज है, ठीक है, रूट हंड्रेड तक वैल्यूज है। अब आपको ये पता है कि इसके अंदर जो ब्रेक्स मिलेंगे आपको वो कहां कहां मिलेंगे, परफेक्ट स्क्वायर नंबर्स पर मिलेंगे। वन पे ब्रेक मिलेगा, ठीक है, वहां आप इजीली वैल्यू बता सकते हो, ठीक है, फोर पर, नाइन पर, सिक्सटीन, ट्वेंटी फाइव, ऐसे करते करते रूट हंड्रेड तक आप वैल्यू बता सकते हो आसानी से। अब इनके बीच की जो वैल्यूज आ रही हैं वहां से हमें ये पता करना है कि यार वहां से जो वैल्यू निकलेगी, जो इंटीजर वैल्यू निकलेगी वो एक्चुअली होगी क्या, ठीक है। तो इसको आप देखो सिस्टमेटिक तरीके से अरेंज कर लो। सबसे पहले अरेंज करने का मतलब ये है कि आप एक बात बताओ कि रूट वन से लेकर रूट थ्री, इस तरह से मैंने अरेंज किया। फिर लिखा मैंने रूट फोर से लेकर रूट एट, क्योंकि नाइन तो क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। फिर मैंने लिखा रूट नाइन से लेकर रूट ये हो गया आपका ट्वेंटी फोर। फिर मैंने लिखा रूट ट्वेंटी फाइव से लेकर रूट ये आ जाएगा आपका थर्टी फाइव, ठीक है। ऐसे ही रूट थर्टी सिक्स से लेकर मैंने लिखा रूट फोर्टी एट। इस तरह से मैं इनको अरेंज करता हुआ जा रहा हूं। मुझे पता है कि ये रूट हंड्रेड तक जाएगा, ठीक है। अब यहां आपको एक पैटर्न बनाना है। देखो पैटर्न बनेगा क्या कि रूट वन से रूट थ्री के बीच में जो भी नंबर्स आएंगे इसके बीच में, हमें ये अच्छी तरह से पता है कि रूट वन वन होता है, रूट टू आपका वन पॉइंट फोर वन फोर होता है, root three one point seven three two होता है। तो इन सभी की वैल्यू जो निकलेगी वो वन निकलेगी। सभी की वैल्यू क्या निकलेगी, वन निकलेगी। यहां से इन सभी की वैल्यू वन निकलेगी। और ऐसे कितने नंबर है, ये तीन है, तो इसको मैं वन इंटू थ्री लिख सकता हूं, ठीक है। ऐसे ही रूट फोर से लेकर रूट एट तक, रूट फोर आपका टू होता है और एट तक ये टू पॉइंट समथिंग ही हमें आंसर देता जाएगा। तो इसका मतलब हो गया कि यहां से जो वैल्यू निकलेगी वो टू निकलेगी। और ऐसे कितने नंबर है, आप रूट फोर से रूट एट अगर काउंट कर रहे हो तो अभी मैंने आप लोगों को बताया था कि बीच के नंबर्स निकालने के लिए b minus a plus one करते हैं हमेशा, ठीक है। तो एट माइनस फोर फोर और फोर प्लस वन फाइव। सिमिलरली अब आप यहां आसानी से बता सकते हो कि थ्री ये कितना हो जाएगा, twenty four minus nine, twenty four minus nine कितना होगा, ठीक है, ट्वेंटी फोर माइनस, तो ये सिमेट्री से सेवन आ रहा होगा आपका, देखो ये सेवन आ रहा होगा आपका। आ, एक थोड़ी सी हमारी मिस्टेक होगी, ट्वेंटी फोर की जगह जो आएगा ये रूट फिफ्टीन आएगा, ठीक है, ये रूट फिफ्टीन आएगा, इसको रूट फिफ्टीन कर लो, ठीक है। ऐसे ही ये सिक्सटीन से लेकर रूट ट्वेंटी फोर तक आएगा और ये ट्वेंटी फाइव से लेकर थर्टी फाइव तक आएगा, ठीक है, थर्टी फाइव तक आएगा, ठीक है। आगे के नंबर्स जो हैं इनको हम क्या कर लेते हैं, इरेज कर लेते हैं। बस पैटर्न समझ में आना चाहिए। देखो पैटर्न क्या बन रहा है, एक्चुअली पैटर्न ही सबसे इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, क्योंकि वन बाय वन इसको सबको अगर हम सॉल्व करने लग जाएंगे तो टाइम बहुत ज्यादा कंज्यूम हो जाएगा, ठीक है, टाइम ज्यादा कंज्यूम हो जाएगा। ऐसे ही आप पैटर्न अगर समझ गए हो तो देखो यहाँ वन टू थ्री चल रहा है और यहाँ थ्री फाइव सेवन चल रहा है, इसका मतलब यहाँ अगला जो नंबर आएगा फोर इंटू क्या आएगा, नाइन आना चाहिए। अगला जो नंबर आएगा वो फाइव इंटू क्या आना चाहिए, इलेवन। ऐसे करते करते लास्ट नंबर अगर आप ये सोच रहे हो कि रूट हंड्रेड है, टेन इंटू इलेवन आना चाहिए, तो ten into twenty one, sorry ten into twenty one आना चाहिए, तो वो नहीं आएगा क्योंकि रूट हंड्रेड के पहले ये स्टॉप हो चुका है, रूट हंड्रेड के पहले ये स्टॉप हो चुका है। इसका मतलब ये हो गया कि लास्ट वाला जो नंबर है रूट एटी वन, ऐसे करते करते तो रूट एटी वन से रूट हंड्रेड पे नहीं जाएगा ये, ये कहां तक जाएगा, रूट एटी वन से लेकर रूट नाइनटी नाइन तक, रूट एटी वन से लेकर रूट नाइनटी नाइन तक जाएगा और लास्ट का रूट हंड्रेड आपका यहां पर अकेला बचेगा, ये रूट हंड्रेड आपका अकेला बचेगा यहां पर। इसका मतलब ये हो गया कि यहां जो नंबर आएगा वो नाइन इंटू कितना आना चाहिए, ये नाइन इंटू कितना आना चाहिए आपका, ninety nine minus eighty one that is nineteen, ये नाइनटीन होगा, नाइन इंटू यहाँ नाइनटीन होगा, क्लियर, ये ये नाइन इंटू नाइनटीन होगा और लास्ट आपका क्या बच जाएगा हंड्रेड, ठीक है। अब आगे देखो आप, अब आगे देखते हैं, देखो यहां तक हमने कर लिया। अब पहला काम तो मैं ये कर सकता हूं कि यार इन सबको मल्टीप्लाई कर करके कर करके ऐड कर लूं, पहली चीज तो मैं ये कर सकता हूं। और अगर थोड़ा और स्मार्ट काम मुझे करना है तो यहां से अगर इस पैटर्न को मैं ऑब्जर्व करूं, इस पैटर्न को अगर मैं ऑब्जर्व करूं यहां पर, तो ये पैटर्न देखो आपका कुछ इस तरह का बन रहा है। ये जो पैटर्न है, इस पैटर्न में आप देखो कि यहां वाले जो नंबर्स है वो कंटिन्यू नेचुरल नंबर्स बन रहे हैं। तो नेचुरल नंबर को हम क्या लिखते हैं, एन लिख सकते हैं। नेचुरल नंबर को हम क्या लिख सकते हैं, एन। और आगे के जो नंबर है वो ऑड नंबर चल रहे हैं, तो ऑड नंबर को क्या लिखते हैं, two n plus one. Odd number को क्या लिखते हैं, टू एन प्लस वन। इसका मतलब ये हो गया कि इसकी जो जनरल टर्म है, इसकी जो जनरल टर्म है उसको मैं n into two n plus one लिख सकता हूं। जनरल टर्म को क्या लिख सकता हूं, n into two n plus one लिख सकता हूं। और इसी का मुझे सम निकालना था, भाई सभी का मुझे क्या निकालना था, सम निकालना था यहां पर, ठीक है। तो सम निकालने के लिए समेशन का फॉर्मूला हम अप्लाई कर देते हैं यहाँ पर, समेशन का फॉर्मूला हम इसमें अप्लाई कर देते हैं। इसका मतलब ये हो गया कि सीरीज का जो सम होगा वो एक्चुअली होगा summation of two n square plus n, summation of two n square plus n. इस तरह से हम करेंगे इसको तो ये फटाफट हो जाएगा। तो इसका मतलब ये हो गया कि टू इंटू ये हो जाएगा n into n plus one, ये हो जाएगा two n plus one divided by six, ठीक है। और समेशन ऑफ एन होता है नेचुरल नंबर का sum n into n plus one divided by two, ठीक है। अब प्रॉब्लम ये है कि एन की वैल्यू पुट क्या करें, तो जो हमने सम कैलकुलेट किया है वो वन से लेकर नाइन तक का सम किया है, तो एन की जगह आप क्या पुट करोगे यहाँ पर, नाइन पुट करोगे। एन की जगह जब आप यहाँ नाइन पुट करोगे, ठीक है, और लास्ट ये जो नंबर बन रहा है इसमें टेन आपको ऐड करना जरूर है, लास्ट में आपको टेन जरूर ऐड करना है। तो यहाँ पर एन इक्वल टू आप नाइन पुट कर लो और लास्ट में टेन पुट कर लो यहाँ पर, ठीक है। इन सबका एडिशन जब आप करोगे तो इसका सीरीज का सम आपको मिल जाएगा, सीरीज का सम आपको मिल जाएगा। दूसरा तरीका आपको मैंने बता ही दिया कि इसको आप क्या कर सकते हो, मैनुअली इनको मल्टीप्लाई कर करके भी ऐड कर सकते हो। ये बस एक स्मार्ट अप्रोच है क्वेश्चन को थोड़ा जल्दी खत्म करने की यहाँ, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर आपका हो जाएगा ये। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट पे चलते हैं, the digit of any number, ठीक है। लैंग्वेज इसकी थोड़ी सी कंफ्यूजिंग है, केयरफुल इसको आप रीड करना। The digit sum of any number is the sum of it digit, n is the three digit number, n जो एक थ्री डिजिट नंबर है, लेट सपोज एन आपका एक थ्री डिजिट नंबर है, पहला हिंट आपको यहां गिवन है, एन जो एक थ्री डिजिट नंबर है, ठीक है। तो एन को लेट सपोज मैं मान लेता हूं एक्स वाई जेड मान ले, थ्री डिजिट नंबर, ठीक है, ये एन को मैंने मान लिया। इसके बाद आपसे बोला है कि when the digit sum of the n, digit sum of the n, इस एन का जो डिजिट सम होगा वो होगा ये x plus y plus z, ठीक है, इस सब्ट्रैक्टेड फ्रॉम एन, इसको किसमें से माइनस कर रहे हैं, एक्स वाई जेड में से माइनस कर रहे हैं। तो जो रिजल्ट मुझे मिल रहा है वो इसके डिजिट्स के सम का स्क्वायर मिल रहा है, x plus y plus z का स्क्वायर मिल रहा है। ये हमें एक्चुअली इस क्वेश्चन के अंदर दिया हुआ है कि एक थ्री डिजिट के नंबर में से अगर हम उसके डिजिट सम को माइनस कर दें तो उसके स्क्वायर का, डिजिट्स के स्क्वायर का सम हमें मिलेगा यहाँ पर, ठीक है। अब इसको करने के लिए सबसे पहले आप वही काम करोगे कि इसको लिखोगे एक्सपांडेड फॉर्म में, इसको लिखोगे आप एक्सपांडेड फॉर्म में, ठीक है। एक्सपांडेड फॉर्म में जब आप इसको लिखोगे तो मैं इसको इस तरह से लिख सकता हूं, hundred x plus ten y plus z, ठीक है। इसमें से आपको इसके डिजिट्स के सम को सब्ट्रैक्ट करना है, दैट मींस ये हो जाएगा minus x minus y minus z is equal to x plus y plus z whole square. अगर यही क्वेश्चन आपका एमसीक्यू में होता तो आप इजीली इसको गैस कर सकते थे by the help of option, लेकिन इसको आप सब्जेक्टिवली कैसे कर सकते हैं उसके अप्रोच आप लोग देखो। तो यहाँ अगर आप देख रहे हो तो z का तो किस्सा ही खत्म हो गया, यहाँ पे z तो वैसे ही कैंसिल आउट हो गया। नेक्स्ट हंड्रेड एक्स में से x जब माइनस होगा तो यहाँ बचेगा आपका ninety nine x और टेन वाई माइनस वाई ये हो जाएगा that is nine y is equal to x plus y plus z square, ठीक है। नाइन अगर मैं यहां से कॉमन ले लूं दैट इज हो जाएगा eleven x plus y is equal to x plus y plus z square, ठीक है। इसका मतलब ये हो गया कि यार इसके डिजिट्स का जो सम है, इसके डिजिट्स का जो सम है वो three root eleven x plus y के बराबर होना चाहिए, three root eleven x plus y के बराबर होना चाहिए। अब इक्वेशन हमारे पास में एक है सिंगल, वेरिएबल तीन तीन है, तो सिंगल इक्वेशन से थ्री वेरिएबल्स को सॉल्व करना पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है। लेकिन हम यहाँ पर हम हिट एंड ट्रायल लगा के गैस करके, because we know that x y z are the digits, x y z क्या है, डिजिट्स हैं, तो आप यहाँ पर इजीली आप इसमें गैस कर सकते हो। देखो अब कैसे आपको गैस करना है यही सोचना है और सीखना भी यही है। ये जो नंबर है रूट के अंदर जो नंबर है eleven x plus y, root के अंदर जो नंबर है इलेवन एक्स प्लस वाई, ये मुझे पहला गैस यहां से मिलेगा कि एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर है, परफेक्ट स्क्वायर नंबर होना चाहिए भाई। ये परफेक्ट स्क्वायर नंबर होगा तभी तो बाहर निकल के डिजिट सम बनेगा। ये डिजिट सम भी क्या आएगा, इंटीजर आएगा, because x y z are क्या, डिजिट्स, ठीक है। अब ये परफेक्ट स्क्वायर नंबर होने के लिए दूसरा हिंट मुझे ये मिल रहा है कि यार ये जो नंबर होगा वो टू डिजिट का होगा, टू डिजिट का नंबर होगा। ये, ये क्या होगा, टू डिजिट का नंबर होगा। तो आप ये बताओ कि टू डिजिट का जो सबसे पहला परफेक्ट स्क्वायर नंबर है वो क्या होता है, वो सिक्सटीन होता है, ठीक है, वो सिक्सटीन होता है। तो इसका मतलब ये हो गया कि यार ये जो रूट इलेवन, रूट में जो इलेवन दिया हुआ है, डायरेक्टली हम इसको लिख देते हैं इलेवन एक्स प्लस वाई। इसका मतलब ये हो गया कि इलेवन एक्स प्लस वाई जो है, ठीक है, इलेवन एक्स प्लस जो वाई है ये जो है ये सिक्सटीन के इक्वल होना चाहिए, क्योंकि पहला जो टू डिजिट का परफेक्ट स्क्वायर नंबर है वो सिक्सटीन है, ठीक है। तो इलेवन एक्स प्लस वाई सिक्सटीन आपका तभी आ सकता है जब एक्स को मैं क्या रखूं वन और वाई को क्या रखूं फाइव। एक्स को वन और वाई को क्या रखूं फाइव रखूं। एक्स अगर वन है और वाई फाइव है तो आप z इजीली कैलकुलेट कर सकते हो कैसे, इस इक्वेशन में पुट करके। इस इक्वेशन में जब आप ये वैल्यूज पुट करोगे x इक्वल टू वन और y इक्वल टू फाइव, तो z आपको जो मिलेगा वो सिक्स मिल जाएगा। Z आपको क्या मिलेगा, सिक्स मिल जाएगा। इसका मतलब जो मेरा थ्री डिजिट का नंबर है वो क्या आ जाएगा, वन फिफ्टी सिक्स, वन फिफ्टी सिक्स। इसको आप क्रॉस चेक भी कर सकते हो कि आपको बोला गया है कि थ्री डिजिट के नंबर में से हम इसके डिजिट्स के सम को अगर माइनस कर दें तो सिक्स और वन सेवन फाइव ट्वेल्व को अगर माइनस कर दें तो ट्वेल्व का स्क्वायर ही आपको मिलना चाहिए। तो इसमें से जब आप माइनस करोगे तो रिजल्ट आपको मिलेगा one forty four, that is twelve का स्क्वायर वो होगा, ठीक है। तो दैट मीन्स ये जो आंसर है वो बिल्कुल करेक्ट है। तो one fifty six is the correct answer है। इस क्वेश्चन का आंसर होगा वन फिफ्टी सिक्स। तो इसमें हमने कुछ नहीं किया, अगेन एक्सपांडेड फॉर्म यूज करके number theory, दैट मीन्स ये हुआ कि नंबर का कंसेप्ट यूज किया है, डिविजिबिलिटी का कंसेप्ट यूज किया है और इसके डिजिट सम का कंसेप्ट यूज किया है। तो बेसिक बेसिक चार पांच पॉइंट्स को मिला के इस क्वेश्चन को सॉल्व किया जा सकता है, ठीक है। Moving to the next question, question number nine पे हम चलते हैं। The value of the expression, logarithm के ऊपर बेस्ड क्वेश्चन है, तो सिंपली ये लॉगरिथम की प्रॉपर्टीज के ऊपर क्वेश्चन होगा। लॉग की जो बेसिक प्रॉपर्टीज होती है मैंने आपको लास्ट प्रीवियस लेक्चर में भी बताई थी कि लॉग की कौन कौन सी प्रॉपर्टी मेन होती है। लॉग m इंटू एन होगा, log m plus log n होगा, लॉग m बाय एन होगा, log m minus n, log m की पावर n होगा तो n पावर्स आगे आ जाएगी। वैसे ही यहां पर भी एक और प्रॉपर्टी होती है कि लेट सपोज अगर आपके पास कोई नंबर a है, ठीक है, a अगर नंबर है और इसका बेस भी अगर आपका a है और यहाँ जो b है तो इसका आंसर b होता है। ये प्रॉपर्टी जनरली इसके अंदर अप्लाई होगी इस क्वेश्चन में, ठीक है। तो इस प्रॉपर्टी को भी आप लोग याद रखें, ठीक है। A is a something number, उसकी पावर एक्सपोनेंट में लॉग ऑफ ए बी लिखा हुआ है तो इसका आंसर ऑलवेज क्या होगा, बी होगा। तो सेम अप्रोच अपन यहाँ लगाने वाले हैं इसके अंदर, ठीक है। और दूसरे नंबर की जो प्रॉपर्टी इसके अंदर अप्लाई होगी, दूसरे नंबर की जो प्रॉपर्टी अप्लाई होगी, अगर मान लो इस तरह से लिखा हुआ है कि लॉग ए बी लिखा हुआ है, ठीक है, तो इसको मैं one by log B A B लिख सकता हूं। मतलब रेसिप्रोकल जब होता है तो इनके बेस और नंबर इंटरचेंज हो जाते हैं, मैं ऐसा बोल सकता हूं। तो ये दोनों प्रॉपर्टीज इंपॉर्टेंट है, दोनों याद रखना, ठीक है। प्रीवियस लेक्चर में जो प्रॉपर्टीज मैंने बताई, इस लेक्चर में ये दो प्रॉपर्टीज इस क्वेश्चन में काम आएगी। देखो अब यहां पर हम अप्लाई करते हैं, देखो 81, 27 और 3। क्वेश्चन को देखने पे लग रहा है कि यार ये एक्सपोनेंट के बिना तो होगा नहीं, क्योंकि बेस जो है 3, 5, 9, 36, 7, 9 इस तरह से दिया हुआ है, इस तरह का बेस दिया हुआ है। तो हम ऐसा बोल सकते हैं कि यार इसको मैं लिख सकता हूं 3 की पावर 4, 3 की पावर 4 81 को लिख सकता हूं। इसके बाद जो वन बाय लॉग लिखा हुआ है, मतलब इस तरह का लिखा हुआ है, तो अगर ये रेसिप्रोकल वैल्यू है तो इसको मैं ऐसे भी तो लिख सकता हूं, ये हो जाएगा आपका लॉग 3 5, उल्टा हो जाएगा इस तरह, ठीक है, प्लस 3 की पावर इसको मैं लिख सकता हूं 3, 3 की पावर मैं इसको लिख सकता हूं 3, और यहां पर ये लिखा हुआ है लॉग, ठीक है, ये हो जाएगा आपका 3 की पावर 2, जो बेस है वो एक्सपोनेंट फॉर्म में है और जो नंबर है उसको भी हम एक्सपोनेंट फॉर्म में लिख सकते हैं, ठीक है। प्लस सिमिलरली ये हो जाएगा 3, ठीक है, ये हो जाएगा 4 लॉग 9 और 7 इधर आ जाएगा, 9 और 7 इधर आ जाएगा, ठीक है। और इस 9 को भी मैं 3 की पावर 2 लिख दूं तो आई डोंट थिंक कोई प्रॉब्लम होगी, ठीक है। इसको भी मैं 3 की पावर 2 लिख दूं तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, राइट, ठीक है। अब आगे देखो हम, हम इसमें कर सकते हैं, देखो 3 की पावर 4 और लॉग 3 है, तो पावर के ऊपर जब पावर होती है तो मल्टीप्लाई हो जाती है, वो तो 3 की पावर ही हो जाएगा 4 लॉग 3 5 प्लस सिमिलरली यहां पर हो जाएगा 3 की पावर 3 लॉग एक प्रॉपर्टी और है, इसको भी आप लोग याद रखना। थर्ड नंबर की प्रॉपर्टी, लॉग के अंदर मान लो अगर बेस आपका एक्सपोनेंट फॉर्म में, मतलब ये ए की पावर पी, आई थिंक मैं बता चुका था लास्ट लेक्चर में, वापस देख लो। और जो नंबर है वो भी अगर आपका एक्सपोनेंट फॉर्म में है तो क्यू और पी रैशनल फॉर्म में बन के आगे आ जाते हैं और ये हो जाएगा लॉग ऑफ ए बी, ठीक है। इस थर्ड प्रॉपर्टी को भी याद रखना। तो इसका मतलब ये हो गया कि यार यहाँ टू है और यहाँ टू है, तो ये टू बाई टू जब आगे आएगा तो वो वन हो जाएगा और उससे कोई इफेक्ट नहीं होगा। तो इसका मतलब हो गया थ्री की पावर थ्री लॉग, सिंपली मैं इसको लिख सकता हूँ थ्री और सिक्स, ठीक है, प्लस सेम कंसेप्ट यहां पर लगेगा, ये थ्री की पावर फोर और सेवन के ऊपर अगर मैं वन एज्यूम कर लूं तो ये वन बाई टू आगे आ जाएगा और ये हो जाएगा log of three seven, log of three seven, ठीक है। नेक्स्ट प्रॉपर्टी, जब लॉगरिथम फंक्शन में जो नंबर होगा अगर वो एक्सपोनेंट में होता है तो उसकी पावर कहाँ आ जाती है, आगे फ्रंट में आ जाती है, आगे की तरफ आ जाती है। एम की पावर एन है तो वो एन लॉग एम हो जाता है। इसका रिवर्स भी हम अप्लाई कर सकते हैं कि पावर अगर आगे है तो उसको अकॉर्डिंग टू सॉल्यूशन हम उसके वापस ऊपर भी बिठा सकते हैं। इसका मतलब ये है कि थ्री की पावर ये हो जाएगा लॉग ऑफ थ्री और ये फाइव की पावर फोर हो जाएगा, ठीक है, प्लस थ्री की पावर ये लॉग ऑफ थ्री, ये सिक्स की पावर थ्री हो जाएगा, प्लस ये टू से अगर टू कट जाए तो ये थ्री की पावर लॉग ऑफ थ्री और ये जो टू बचा मेरा ये, ये सेवन के ऊपर आ जाएगा। इसका मीनिंग ये हो गया कि जो फर्स्ट नंबर की प्रॉपर्टी है ये वाली, ये फर्स्ट नंबर की प्रॉपर्टी है, यहां मैं अप्लाई करूं तो ये वाला पार्ट हट जाएगा, ऐसे ये सेम है और लॉग थ्री सेम है, तो फाइव की पावर फोर हो जाएगा आपका six two five plus six की पावर थ्री हो जाएगा टू वन सिक्स और सेवन की पावर ये हो जाएगा फोर्टी नाइन। इन सबका जो एडिशन आ जाएगा नाइन और सिक्स फिफ्टीन और five twenty two, four two six seven two nine और ये हो जाएगा six two eight, that means इसका आंसर आ जाएगा एट नाइनटी। एट नाइनटी इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, एट नाइनटी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो लॉगरिथम की प्रॉपर्टी के ऊपर बेस्ड क्वेश्चन था सिंपली ये प्रॉपर्टीज आप लोगों को अगर पता है तो क्वेश्चन बहुत इजीली सॉल्व हो जाएगा, ओनली प्रॉपर्टी के ऊपर बेस्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम चलते हैं। A by B is a fraction, ठीक है, लीनियर इक्वेशन का क्वेश्चन है, पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन का, सिंपली जो टेंथ और नाइन्थ क्लास में हम पढ़ते हैं। ए बी एक फ्रैक्शन है जिसमें A is a numerator, B is a denominator, A B no common factor other than one, that means हो गया कि ए और बी बोथ आर को प्राइम, ठीक है। B exceeds A by three, B exceeds A by three, इसका मतलब हो गया कि बी जो है वो ए से एक्सीड्स कर रहा है बाई थ्री, तो इसका मतलब हम ऐसा लिख सकते हैं कि बी जो होगा वो ए प्लस थ्री होगा, इक्वेशन नंबर वन, ठीक है। उसके बाद बोला है कि if the numerator is increase by seven, numerator मतलब ए को अगर मैं सेवन से इंक्रीज कर दूं डिनोमिनेटर के बारे में कुछ नहीं बोला तो एज इट इज वही रहेगा। जो फ्रैक्शन है ए बाई बी ओरिजिनल वो यूनिटी से इंक्रीज हो जाएगा। इसका मतलब ये हो गया कि ए बाई बी जो है वो प्लस वन हो जाएगा, ठीक है। इसको आप सॉल्व कर लो, आप ये हो जाएगा a plus seven upon b is equal to a plus b upon b, b से बी कैंसिल हो जाएगा यहाँ से, ठीक है, यहाँ से ए से ए भी गया तो डायरेक्टली यहाँ से बी कितना आ गया आपका सेवन, बी अगर सेवन है तो इक्वेशन नंबर ए से इक्वेशन नंबर वन से ए आ जाएगा seven minus three that is four, ठीक है। तो इसने क्या पूछा था, the value of a plus b, तो ए प्लस बी कितना हो जाएगा eleven, a plus b is a eleven, और फ्रैक्शन की अगर बात कर रहा है तो फोर बाय सेवन। तो simply pair of linear equation के ऊपर बेस्ड क्वेश्चन था, बहुत आसान क्वेश्चन था ये। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, ट्वेल्व, अब positive integer n is a multiple of seven, ठीक है, एक पॉजिटिव इंटीजर है एन जो सेवन का मल्टीपल है और रूट एन लाई कर रहा है बिटवीन फिफ्टीन और सिक्सटीन के बीच में। इसका मतलब आपको दिया हुआ है कि जो रूट एन है वो सिक्सटीन और फिफ्टीन के बीच में लाई कर रहा है रूट एन, ठीक है। इनइक्वलिटी है बेसिकली ये, ठीक है, number theory में भी ये आती है। अब मुझे एन के बारे में कमेंट करना है कि the number of possible values of n, n की ऐसी कितनी वैल्यू पॉसिबल है जो सेवन का मल्टीपल होगी और उसका जो स्क्वायर रूट होगा वो इन दोनों के बीच में लाई करेगा। तो मैं क्या काम करता हूं, यहां से स्क्वायरिंग कर देता हूं दोनों तरफ, दोनों तरफ क्या कर देते हैं स्क्वायरिंग। तो ये हो जाएगा टू टू फाइव, ये हो जाएगा आपका एन और ये हो जाएगा टू फिफ्टी सिक्स, ठीक है। अब यहां से तो काम आसान हो गया, अब तो बस क्वेश्चन खत्म हो गया। इसके बीच में ऐसी वैल्यूज चूज कर लो जो सेवन का मल्टीपल बन रही हो, तो टू टू फाइव के आगे जो सेवन का मल्टीपल आएगी तो इसमें अगर आप सेवन का डिवाइड करो, इसमें अगर आप सेवन का डिवाइड करो तो नेक्स्ट जो वैल्यू आपकी आनी चाहिए आई थिंक टू थ्री वन आनी चाहिए, ठीक है। पहली वैल्यू सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन टू, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन टू, ठीक है, टू थ्री वन आएगी। इसके बाद तो आप सेवन सेवन ऐड कर लो, two thirty eight, two forty five और नेक्स्ट आपकी आ जाएगी टू फिफ्टी टू, ठीक है, टू फिफ्टी टू। अगली आप ऐड करोगे तो टू फिफ्टी नाइन आएगी जो इससे क्रॉस हो जाएगी। तो इसका मतलब हो गया कि चार वैसी वैल्यूज पॉसिबल है, ठीक है, फोर वैल्यूज इसकी पॉसिबल है। तो एन की जो पॉसिबल वैल्यूज है वो फोर है, यही पूछा है ना, एक बार चेक कर लेते हैं। The number of possible values of possible values, इसको हटा दो एन, तो एन की वैल्यूज पूछी है फोर है। तो सिंपली बेस्ड क्वेश्चन था, स्क्वायरिंग आपने की, उसके बाद सेवन का डिविजिबिलिटी रूल आपने देखा कि सेवन से डिवाइडेड है या नहीं है, उसके बीच के नंबर कैलकुलेट कर लिए। सिंपल क्वेश्चन था, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, ठीक है। ट्वेल्व हो गया, थर्टीन यूनिट डिजिट का कंसेप्ट का क्वेश्चन है जो बेसिकली बेस्ड होता है साइक्लिसिटी पर। लास्ट लेक्चर या लास्ट वीडियो जो मैंने आप लोगों को अपलोड किया था, ठीक है, nmtc के रिगार्डिंग pyqs थे, जिसके अंदर एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन थे, लेक्चर नंबर वन, उसमें साइक्लिसिटी मैंने डिस्कस भी करी थी, कुछ क्वेश्चंस वहां पर भी साइक्लिसिटी के आए थे, ऐसे ही क्वेश्चन आपका अकाडमी में भी पूछा गया है। तो साइक्लिसिटी का बस आप इतना सा याद रखना कि यार टू थ्री सेवन और eight, two three seven eight, इसकी जो साइक्लिसिटी होती है वो कितनी होती है, टू थ्री सेवन एट की साइक्लिसिटी कितनी होती है, फोर, ठीक है। साइक्लिसिटी का मतलब ये हो गया कि टू इसका स्क्वायर फिर फोर, क्यूब आपका कितना आ जाएगा एट, सिक्सटीन और थर्टी टू। इसका मतलब ये है कि one cycle, two cycle, three cycle और फोर साइकिल। तो इस साइकिल के बाद में जो रिपीटेशन स्टार्ट हो जाता है वापस यूनिट डिजिट का, ठीक है। ऐसे ही आपका फोर और सिक्स की जो साइक्लिसिटी होती है, फोर और सिक्स की, तो आप अगर देखोगे फोर के बाद क्या आएगा, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, फिर क्यूब सिक्सटी फोर हो जाएगा, ठीक है। फोर और नाइन, सॉरी फोर और नाइन, तो इसकी जो साइक्लिसिटी होती है वो कितनी होती है, टू होती है। सिमिलरली नाइन की भी ऐसी होगी, नाइन का स्क्वायर एटी वन, फिर क्यूब आएगा तो सेवन ट्वेंटी नाइन आ जाएगा। इसका मतलब वन साइकिल और टू साइकिल, तो इसकी जो साइक्लिसिटी होती है वो टू होती है। तो फोर और नाइन की टू होगी, टू थ्री सेवन एट की कितनी फोर होगी। अब आपका बचा क्या, एक सिक्स बचा आपका, ठीक है, सिक्स आपका बचा हुआ और एक फाइव बचा हुआ। तो फाइव और सिक्स की जो साइक्लिसिटी की अगर अपन बात करें तो फाइव की आप कितनी भी पावर लगा दो, चाहे वो इवन हो या ऑड हो, यूनिट डिजिट ऑलवेज फाइव आएगा। सिक्स की पावर वन, सिक्स की power two, thirty six, three, two one six, इसकी भी आप इवन ऑड पावर कितनी भी ले लो, हमेशा इसकी साइक्लिसिटी कितनी होगी, वन ही होगी, ठीक है। अब क्वेश्चन पे आते हैं हमारे। क्वेश्चन में आपको बोला है कि थ्री वन टू सेवन की पावर वन सेवेंटी थ्री, इसमें यूनिट डिजिट क्या होगा। तो मैंने लास्ट टू डिजिट वाले भी क्वेश्चंस करवाए थे, यूनिट डिजिट का भी क्वेश्चन करवाया था। तो आपको ऑलवेज याद रखना है कि लास्ट जो डिजिट दिया हुआ है उसकी साइक्लिसिटी आप याद रखो कितनी है। तो सेवन की साइक्लिसिटी फोर होती है, इसका मतलब ये हो गया कि एक्सपोनेंट में जो वन सेवेंटी थ्री है उसमें उसकी साइक्लिसिटी का डिवाइड करके क्या निकाल लो, रिमाइंडर। क्या निकाल लो, रिमाइंडर। तो फोर फोर जा सिक्सटीन, वन बचेगा, फोर थ्री जा ट्वेल्व, दैट इज क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा रिमाइंडर। और उस रिमाइंडर वाली जो आंसर आया उस रिमाइंडर को यूनिट डिजिट के ऊपर लगा दो यहाँ पर पावर में। इसका मतलब है कि सेवन की पावर वन, दैट इज इसका आंसर आ जाएगा सेवन ही आएगा। तो इसकी जो साइक्लिसिटी होगी फोर होगी। फोर के रिगार्डिंग हमने इसके 173 में डिवाइड किया, डिवाइड करने पर जो रिमाइंडर आया उसको यूनिट डिजिट के ऊपर लगा दो तो आंसर आ जाएगा सेवन, ठीक है। इसमें आप इवन ऑड याद रखो, फोर और नाइन में सिर्फ इवन ऑड याद रखना है। अगर आपकी पावर ऑड है, ऑड है जैसे नाइन और फोर की बात कर रहा हूं मैं, नाइन की अगर मैं बात करूं, अगर पावर ऑड है तो यूनिट डिजिट नाइन आएगा, और पावर अगर इवन है तो यूनिट डिजिट वन आएगा। ऐसे ही फोर में बात करेंगे, अगर पावर ऑड है तो यूनिट डिजिट फोर होगा, ठीक है, और पावर अगर इवन है तो यूनिट डिजिट सिक्स होगा, ठीक है। तो साइक्लिसिटी का बेस्ड ऊपर सिंपल क्वेश्चन था ये। फोर्टी नंबर का क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, ठीक है। A B C D are positive integers, A B C D क्या है, पॉजिटिव इंटीजर्स हैं, और आपको रिलेशन दिया हुआ है कि ए टू द पावर फाइव जो इक्वल है वो बी की पावर फोर के इक्वल है, और एक रिलेशन आपको और दिया हुआ है C cube equal to D square, और थर्ड रिलेशन दिया हुआ है C minus A is equal to nineteen, ठीक है। अब इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए अगर अपन प्रोसेस पे जाए, ठीक है, इक्वेशंस के वैल्यू सब्स्टिट्यूट इस तरह से करें तो आप लोग देख रहे हो कि पावर ही बहुत लार्ज है, क्वेश्चन कॉम्प्लेक्स हो जाएगा बहुत। लेकिन अगर मैं थोड़ा सा दिमाग लगाऊं है ना। और वैल्यूज को अगर सोचना स्टार्ट करूं तो मुझे जो वैल्यू गिवन है सी और ए की गिवन है, दैट इज कितनी है 19, ठीक है। सी माइनस ए कितना है 19, इसका मतलब ये हो गया कि सी ए से ग्रेटर होगा, पहली बात तो ये पता चल गई क्योंकि पॉजिटिव रिजल्ट है, ठीक है। सी और ए से क्या होगा, ग्रेटर होगा। उसके बाद यहां पर लिखा हुआ है कि यार सी का क्यूब और ए की पावर 5 लिखा हुआ है, वो बात की बात, ठीक है। अगर मैं क्यूब के अकॉर्डिंग और पावर जो दी हुई है 5, इसके अकॉर्डिंग अगर मैं एक वैल्यू एज्यूम कर लूं, यहाँ सी को अगर मैं 100 और ए को अगर मैं 81 एज्यूम कर लूं, ए को मैं 81 एज्यूम कर लूं, तो 100 माइनस 81 9 होता है, ठीक है। इसको 100 और 81 अगर एज्यूम करके मैं देखूं और यहाँ पर फिट बिठाने की कोशिश करूं, तो यहाँ पर मैं फिट बिठाने की कोशिश करूं तो सी को मैंने अगर 100 माना है तो ये 100 का जो क्यूब होगा वो डी स्क्वायर के बराबर होगा, ठीक है। 81 की पावर, 81 की पावर कितना हो जाएगा ये 5, ये होगा आपका बी की पावर 4 के इक्वल होगा। तो यहां से मैं इसको एक बार सॉल्व करने की कोशिश करता हूं कि क्या ये वैल्यू सॉल्व हो सकती है क्या। तो यहां पर आप देख रहे हो कि यार ये डी, इसको मैं 10 का स्क्वायर लिखूंगा तो इसका मतलब हो गया कि डी स्क्वायर को मैं 10 की पावर 6 लिख सकता हूं। इसका मतलब डी जो होगा मेरा वो 1000 होगा, डी जो होगा मेरा कितना होगा 1000 होगा, ठीक है। ऐसे यहाँ पर बी की पावर 4 इक्वल टू, अभी तो मुझे नहीं पता चल रहा लेकिन इसको मैं 3 की पावर 20 लिख सकता हूँ, 3 की पावर 20 लिख सकता हूँ। और वापस इसको अगर फर्दर मैं इस तरह से अरेंज कर दूं, 3 की पावर 5 और होल पावर 4 इस तरह से कर दूं, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ से b जो होगा वो 3 की पावर 5 होगा और 3 की पावर 5 आपका होता है 3 की पावर 4 81 243, यही होगा, ठीक है। 3 की पावर 4 81 इंटू eighty one into three, three into three, eight three या ट्वेंटी फोर, ठीक है। बी आपका हो जाएगा 243। अब आपसे पूछा है कि डी माइनस बी क्या होगा, मतलब ये सही बैठ रहा है जो मैंने एज्यूम किया था वो एजम्पशन मेरा सही है बिल्कुल, कि 100 माइनस एटीन मैंने एज्यूम किया 81 तो 19 आ गया आपका, और इनको इन वैल्यूज के इक्वल रख के देखा तो जो वैल्यूज मिल रही है वो मुझे इंटीजर ही मिल रही है, पॉजिटिव मिल रही है। तो इनका पर डिफरेंस पूछा है तो 1000 में से माइनस कर दो इसको, 1000 में से माइनस करोगे तो हो जाएगा 800 और ये हो जाएगा आपका 747 हो जाएगा आंसर इसका, 747 इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। 747, 700 और 200, 947 और 350, सॉरी 747 नहीं, 757, 757, ठीक है, 757 इसका आंसर होगा, करेक्ट, क्लियर ही। ये क्वेश्चन नंबर हमारा 14 था, तो 14 नंबर का क्वेश्चन भी थॉट प्रोसेस के ऊपर ही है। आप लोगों को बस सोचना है कि नंबर्स के बारे में हम उनको जो वैल्यूज हैं अकॉर्डिंग टू हिंट, जो हिंट आपको गिवन है उसको जरूर यूटिलाइज करना है। ऐसा नहीं कि मर्जी पड़े जो कोई भी नंबर सोचने लग गया, पहले आप हिंट के ऊपर आओ, हिंट से आप अगर कोई नंबर सोच पा रहे हो तो नंबर्स को सोचो और उनको गिवन कंडीशंस में फिट बिठाने की कोशिश करो। अगर वो वहां पर फिट बैठ जाता है तो दैट मीन्स आपने जो सोचा है वो बिल्कुल करेक्ट है यार। इसी के साथ हम क्वेश्चन नंबर 15 पे चढ़ते हैं, जो हमारा लास्ट क्वेश्चन होगा, ठीक है, आज के सेशन का।
लास्ट क्वेश्चन हमारा है कि n is the number, n एक नंबर है आपका, डिजिट्स उसके गिवन है। साकेत एक बच्चा है जिसने इसको क्या कर दिया, स्क्वायर करके डिवाइडेड बाय एट कर दिया, तो उसको रिमाइंडर क्या मिलेगा, उसको रिमाइंडर क्या मिलेगा। तो आई थिंक बहुत इजी क्वेश्चन है, है ना। 63 लास्ट के जो डिजिट्स आ रहे हैं या ये जो नंबर आ रहा है, एन स्क्वायर को जब आप एट से डिवाइड करोगे तो रिमाइंडर क्या आएगा, यही इसने पूछा है, ठीक है। तो आप पहले इस एन के अंदर अगर आप डिवाइड करो, एन के अंदर अगर आप डिवाइड कर रहे हो एट का, तो लास्ट में जब आप इसको डिवाइड करोगे, ठीक है, इसमें जब आप एट का डिवाइड करोगे तो आप देख रहे हो कि ये जो सीरीज चल रही है five six zero, five six zero, five six zero, five six zero और फाइव सिक्स थ्री, तो एट से जब आप इसको स्टार्ट करना करोगे तो ये एट सेवन जा zero seven zero seven zero seven zero और सेवन, जीरो और सेवन, ठीक है, लास्ट क्या बचेगा आपका थ्री, तो इसका रिमाइंडर जो आएगा वो थ्री आएगा। फिर दूसरे वाले से भी थ्री मिलेगा तो थ्री थ्री का कितना हो जाएगा नाइन, और नाइन में जब अगेन आप एट का डिवाइड करोगे वापस तो फाइनली जो रिमाइंडर बचेगा वो आ जाएगा फाइनल रिमाइंडर, फाइनल जो रिमाइंडर आएगा वो कितना आ जाएगा वन। तो वन इसका करेक्ट आंसर है, वन इसका करेक्ट आंसर है। मतलब रिमाइंडर के ऊपर बेस्ड क्वेश्चन है, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, आप लोग कर सकते हो इस तरह के क्वेश्चंस। इसी के साथ आज का जो सेशन होता है वो मैं यहीं पर रोकता हूँ। अगले वीडियो में एल्जेब्रा से रिलेटेड जो पीवाईक्यूज हैं, ठीक है, सेक्शन ए और सेक्शन बी में दोनों के पीवाईक्यूज में एक साथ लेके आऊंगा। एल्जेब्रा से रिलेटेड nmtc के जूनियर लेवल एग्जाम में जो आए हुए हैं, ठीक है, तो आप लोग जब नेक्स्ट वीडियो में आप आओ तो उससे पहले एल्जेब्रा वाला पार्ट अच्छे से क्लियर कर लो, आइडेंटिटीज वाला पार्ट क्लियर कर लो, ठीक है, उन क्वेश्चंस को हिट एंड ट्रायल से कैसे करते हैं उस कंसेप्ट को भी सीखो, क्योंकि एल्जेब्रा, ट्रिग्नोमेट्री और number theory एमसीक्यू बेस्ड जो क्वेश्चंस आते हैं वो जनरली ज़्यादातर हिट एंड ट्रायल से हो जाते हैं क्वेश्चंस इसके, ऐसा मैंने देखा हुआ है, पैटर्न ये फॉलो होता है हर बार। कुछ क्वेश्चंस ऐसे जरूर होते हैं जो हिट एंड ट्रायल मेथड से होते हैं, ठीक है। तो इसी के साथ मैं इस वीडियो को मैं अब एंड करता हूँ। Thank you.